शुक्रिया वेल नेक्स्ट हमें क्या करना चीए वो तो हमें सबहे पहले ही पता है कि नेक्स्ट हमें खाना खाना चाहिए क्योंकि मुझे पता है कि खाने का टाइम था मगर फिर और्गनाइजर्स ने हमें बुला लिया आपको खूब भूख लगी होगी मगर सुना है कि intermittent fasting से आपकी तब्यत बेतर हो जाती है तो you can credit both of us कि थोड़ी सी आपकी तब्यत हम भूका रखके बेतर करने की असल में कोशिश कर रहे हैं बरहाल जी आज मौजू बड़ा दिर्चस्ट दिया है आप जानते होंगे वलादमी इलियच यूलियानिओ उफ लेनिन जिसने अपना नाम लेना रिवर पर रखा इसलिए इसका नाम लेनिन था उसकी किताब का भी नाम था जो बड़ी मशूर हुई मैं लेनिन का आप कहलें बड़ा फैन हूँ मैं उसको बड़ा प्रिशेट करता हूँ मैं समझता हूँ बड़ा जबरदस आदमी था अक्सर हम समझती हैं कि वो बस और्गनाइजर बड़ा जबरदस था हाँ इनकलाब उसने बरपा किया वगर जब आप तफसील से लेनिन को पढ़ें आप देखेंगे उसने फिजिक्स पे भी लिखा वा है उसने फिलोसिफी और हेगल पे भी लिखा वा है उसने प्लिटिकल माइन्ड है और बहुत आ यूनो उसकी जो एकस्पैंस है फ अफ़ अनर्स्तेंडिंग इवन रशन हिस्ट्री की अनर्स्टेंडिंग और क्लास ट्रॉक्चर की अंडिस्टेंडिक अनर्स्तेंडिंग बढ़ी इड़ानस्ट है इस्लिए मैं समझता हूँ कि जहां में मार्क् कमाल काम ये किया कि सर्मायादारी निजाम की धजियां उड़ा दी एक पूरा सिस्टम बनाया है मेथडालिजी बनाई जिसको हम डायलेक्टिकल मेटिरियलिजम कहते हैं कि तारीख को पढ़ने का तरीका क्या है उस मेथड को फिर उन्होंने सर्मायादारी निजाम पर अपला सारा किसा कहानी आप जानते ही होंगे तो माक्स का जो मेन काम था वो यही था अगर्चे उसने इनकलाबी सियासत में कुछ हिसा भी लिया मगर जो मेन उसकी सबसे बड़ी कॉंट्रिबूशन थी जिसमें उसने अप सारी जिन्दगी अपनी लगाई वो यह थी के पहले तो मेत की जाए कि सुसाइटी को देखना कैसे साइंटिफिक मेतिडॉलजी की जाए और फिर दूसरा यह कि उस मेतिडॉलजी को अपलाई करते वे जो मौझूदा समाज है उसको पढ़ा जाया और समझा जाया और उसके जहन में यह बात थी खास दूर पे 1848 के रेविलूशन के ब फर्स्ट कॉमिनिस्ट इंटरनेशनल इसको का जाता है उसने का यार इसका हैड़कॉर्टर न्यू यॉर्क में भेजदो हमें लिखने पढ़ने का इस वक्त काम करना है इसकी असल जुरूरत है सो मार्क्स का में काम यही था कि उसने जो है एक क्रिटीक एक मेथडॉलजी और एक क्रिटीक लेडाउन की यह काम के सोशलिस्स सुसाइटी के लिए जदोजहत की जाए एक पूरी रियास्त बनाई जाए एक इनकलाब बरपा किया जाए इसका सिरा जो है वो लेनिन के और य गुसो का या रोबस्पियर का नाम लेते हैं या क्रॉमवेल का नाम लेते हैं या इवन जॉर्ज वाशिंटन अबरहिम लिंकन का लाम लेते हैं यह सारे बड़े ग्रेट अपने अपने पीरिट के इनकलाबी किसम के लोग हैं तो वहाँ पे लेनिन का नाम भी जो है इसी फ deserves कि उसको पढ़े तो सही, उसको समझे तो सही, उसकी बात का उस करिकेचर ना बनाएं, उसकी बात का मजाख ना उड़ाएं, उसको seriously ले कि उसको समझें, कि बाबे ने क्या लिखाता है, वैसे भी उसकी दाड़ी भी बड़ी fashionable, मुच्छे भी बड़ी fashionable थी, कालमाक्सी जरा थी ती ना उसकी दरह फैशनिबल थी ना तो लहाजा मेरा ख्याल यह मैं मजाग कर रहा हूं थोड़ा थोड़ा पीश मैं मजाग भी करता है तो हमको पता हो रहा हुआ जी तो हमें पढ़ना चाहिए समझना चाहिए कि लेनिन क्या कहता है देखें जी आप सब यहां बैठे है कुछ लोग पी टी एम से मतासर होंगे कुछ लोग औरत माज से मतासर होंगे कुछ लोग पाकिस्तान के अंदर और मुक्तलि तहरीकों से या दुनिया के अंदर तहरीकों से मतासर होंगे फलस्तीन में तहरीक इस वोकत बहुत बड़ी चल रही है बड़ी लड़ाई चल रह ये कोई किसी इंडिविजुल ने पैदा नहीं किया बलकि ये निजाम के साथ जुड़ावाई यानि कि इसको हम कहेंगे एक सिस्टेमिक प्रॉब्लम है अगर तो आप देखें सारे ला रहा है ये मेरा दोस्त अगर तो आप इसकी तरह सारे ला रहे हैं और कहरें ये सिस्टम ही सारा खराब है वैसे भी यंग लोगों में तो एक शौक होता है ये कहते हैं कि सिस्टम ही है खराब जिस तरह अली हैदर का पुरानी जीन्स वाला गाना भी था जादना है पुरानी जीन्स और गिटार उसमें हो कहता है ये सिस्टम ही है खराब तो यंग लोग तो वैसे ह कि काथे हैं, अगर सिस्टम वाक़ी आप माँथे हैं कि खराब है। और आप समझते हैं कि इस सिस्टम को तबदील होना चाहिए, तो जानने सिस्टम तो तब इस तब इस हो सकता है, कोई ना कोई कदर होगी कोई ना कोई पावर होगी तब ही मैं जाओंगा ना इक्तदार भी इसी से निकलता है so power is what it's all about politics is all about power मैक्यवैली बिल्कु ठीक कहता था उसी ने इस सारी चीज़ को तबदील भी किया हमें समझा है भी कि let's study power and understand what it is अगर power की हम बात करते हैं कि आप power हासिल करना चाहते हैं power से ये मराद मेरी नहीं है महज किसी दूसरे अमार पे मैंने power हासिल करनी है ऐसी कोई बात मगर स्यासी एतबार से आप चाहते हैं कि समाज को तबदील करने वाली कुबत आपके पास होनी चाहिए इसको हम political power कहते हैं कोई भी आप इसको नाम दे ले मगर political scientist इसको political power कहते हैं अगर इस मकसद के लिए आप organize होते हैं आप कहते हैं कि हम मैं सियासी एक्तदार हासिल करना चाहता हूं तो चाहे आप अपना नाम progressive students collective रखें या आप अपना नाम कुछ और रखें जो भी आप अपना नाम रखें अगर mentally और organizationally आप एक्तदार हासिल करने के लिए जदोजायत कर रहे हैं तो फिर आप एक political party हैं चाहिए आप अपना नाम पो डेमो रख लें या सरीजा रख लें या communist party रख लें बड़ा आप एक party हैं party का मतलब ही है कि आपने कोशिश क्या करनी है सियासी इक्तदार हासिल करने की मगर मसला यह है कि इक्तदार अगर अमार अली जान ने खुद हासिल करना होता तो अब ही वो च्छलांग लगाता है कोई मैं कहने लगा था PTI कर ले मगर सॉरी वो तो उसका तो आप बहुत बुरा हाल हो गया है मगर चलो कोई P.M.L.N. में चला जाए कोई people's party में चला जाए कोई और party में चला जाए महां इक्तदार इसको मिल जाएगा वहां बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो कहेंगे हमार साथ आप डॉक्टर भी हैं कोई चिपेट की दवाई भी हमें साथ-साथ दें और साथ-साथ इनको समझाना पड़ेगा मैं वह वह बहुत डॉक्टर नहीं हूँ मैं PhD डॉक्टर ह इनको वेलकम भी किया जाएगा इसी कोई बात नहीं है तो मामला फिर यह है कि हमने एक्तदार हासल करना है किसी फर्द ने एक्तदार हासल नहीं करना किसने एक्तदार हासल करना है उन लोगों ने जिनकों कहते हैं महरूम है एक्तदार से यानि कि मेनत कश लो मेनत करने वाल करें, वो किसी दूरद्राज़ आलाके के अंदर मेनध करें, मेनध करने वाले लोग हैं, और दूसरी तरह मेनत चीनने वाली लोग. और जो मेनत चीनने वाले लोग हैं, वो यार अक्तिदार में बैठी है, उनκे पास बड़ी एक फर्द को एक्तदार दिलवाने से बड़ी मुख्तलिफ चीज है किसी तबके के पास एक्तदार होता ही इस वज़ा से क्यूंकि वो तबका बैसियत एक तबका बहुत ही ज्यादा मुनजम होता है वो जानता है कि उसके मुख्तलिफ इदारे बनाता है उसके लिए वो मुक्तलिफ अपनी तन्जीमें बनाता है एक तन्जीम नहीं होती उस तबके की कई तन्जीमें होती है कई मुक्तलिफ किसम की तन्जीमें होती है यहां के हुक्मरान तबके के मुक्तलिफ हिस्सों के पास मुटलिफ अपनी अपनी सियासी पार्टियां भी है और अगर उस सब सब चीजों में फैल हो जाएं तो सबसे तकतवर सियासी पार्टि भी है यानि कि आप जानते हैं मैं किसकी बात करूं का नाम नहीं मिलूंगा वो भी उनके पास है option कि यहां भी जाए जा सकता है इसके लावा उनके पास मीडिया भी है इसके लावा उनके पास chambers भी है commerce के chambers हो इसके लावा उनके पास बहुत सारे और किसम के school colleges universities वगरा वगरा एक पूरी रियास्त है भाई जान उनके पास ठीक है और रियास्त के कितने सारे अदारे हैं आप देखें तो the ruling class is very well organized स्वाल ये पैदा होता है कि अगर प्रोलितारिया को एक्तदार दिल्वाना है प्रोलितारिया ने अपने हकुक असिर करने निजाम को तब्दील करना है तो ये कैसे मुम्किन होगा अब प्रोलितारिया खुद भी लड़ती है और जो भी गरीब होता है जो भी मजलूम होता है उसको अमार अली जान आके बताए या ना बताए उसको कम से कम ये पता होता है कि मेरे हालाद बड़े खराब हैं मैंने उनको बेतर करना है लहाजा लोग लड़ते हैं तारीख में लड़ते हैं स्पार्तिकस का नाम आपने सुना होगा तॉमस मुंजर का आपने नाम नहीं सुना होगा वो बड़ा जबर्दस क्रिस्चन किसम का कॉम्मिनिस्ट था वो कहता था Christianity, hey communist अंदाजा करे, एना Baptist का नाम आपने नहीं सुनागा, वो भी ये कहते थे और भी बहुत सारे लोग हैं, पड़ी struggles होती रही, मजदूर तबका जो है वो अपनी तनखा बेतर करने के लिए उसको किसी बड़े intellectual की जरूरत नहीं है कि जन्मों के उन्को बताएं के जि आपने अपने हखु के लिए लड़ना है, वो खुँझ जानता है वो कहता है, मेरे सब्स्यूंग तनुमाबद आदे और नहीं हरावताब के ज pra finalement बहुत बूरे चालाथ ये नि एना तो हर बंदा जानता है ना तो वो इन चीजों के लिए लड़ता है और लड़ सकता और अपनी तन्जीमें भी बनाता है और खुदरो तरीके से तन्जीमें बनाता है बलके यही नहीं वो अपनी सियासी पार्टियां भी बना लेता है चार्टिस तेरीक जो थी चार्टिस पार्टी जो थी वो पहली यूरप की पहली बर्किंग क्लास पार्टी थी जो मजदूरों ने खुद बनाई और उन्हें ने ये का कि हमें वोट का हक दिया जाए ये सब चीजें मजदूर स्पॉन्टेनियसली हासल कर लेता है मगर मजदूर और महरूम लोग जो हैं वो महरूम है जा मौशी एतबार से तो वहां और एतबार से भी उनको महरूम रखा जाता है उनको तालीम से भी महरूम रखा जाता है सेथ की सहूलियात से महरूम रखा जाता है उनको कल्चर से महरूम रखा जाता है उनको साइंस के अलूम से महरूम रखा जाता है उनको आर्ट से महरूम रखा जाता है वो कहते हैं आप में क्या करने है आर्ट पढ़के या बेठोब उनको समझ के आपका काम तो यह है कि मेरी फैक्टरी के अंदर फिलानी मशीन चलानी है इतनी तालीम आसल करो जो इससे वो आप मशीन चला सके आप इससे जदा तालीम आपको दिलवाने की ज़रूरत नहीं है हुक्मरान तबका कहता है क्यों क्योंकि तालीम देने के लिए मेरे वसायल इस्तमाल होंगे तो मैंने तो वसायल वैसे इस्तमाल करने जिसमें मुझे सब ज़दा फायदा है कैपिटलिजम का असूल भी है तो वो यह कहते हैं कि आपको उतनी ही तालीम देनी जितनी है आपकी ज़रूरत है और आपकी ज़रूरत यह है कि आपने मशीन चलानी है तो इतनी ही तालीम बहुत है मज़दूर को इससे जदा तालीम अवाम को इससे जदा तालीम देने की ज़रूरत ही नहीं तो लहाज़ा आपने देखा पाकिस्तान के अंदर भी आप देख सकते हैं, यह हुक्मरान तबके ने अपने स्कूल कॉलेजिस, अपने तबके के लिए स्कूल कॉलेजिस अलाइदा बनाये हैं, वहाँ पे वो एक किसम की ब्रॉड एजुकेशन देए, वो कहते हैं, चाहे उसरी तालीम है, जो अवामन नास के लिए रखी गई है, और उसमें वो कहते हैं, क्या करना है, यह सब चीज़ें पढ़के, बस नौकरी आसल करने के लिए जो एजुकेशन चाहिए, उस तक फोक्रस रखो, उससे आगे नहीं जाना, इसका मतलब यह है, चाह पे एकनॉमिक खतम करना है, और दूर करना है, अब कुछ लोग पैदा हो जाते हैं, और अक्सर वो उसी तबके में से, मैं अपने फेवरिट स्टूडन लीडर की बात सुन रहा था, हैदर अली बट की बात सुन रहा था, वो कह रहा था, स्टूडन भी है, एक इनकलाबी एजेंट है, मु होता है, इससे मेरी मुराद यह है, कि ना जब आप स्टूडन था, ना तो आपने काम करना है, ना आपने कमाना है, अम्य अबू ने कमा के आपको दे दिया, ठीक है, या आप स्कॉलर शेप पर पढ़ लिया, या अगर लगी हो गए तो रियासत ने आपको कोई सबसड़ा स मजबूरियों से, निस्बतन समाज के मुकाबले में निस्बतन बचे रहते हैं, वो चार-पांच साल, क्योंकि आपका काम यह है कि आपने पढ़ाई करनी है, शायद बहुत सारे लोग आज कल की जमाने में यह मामला ना हो, बड़ इन ठीरी एट लिस्ट ऐसे है, कि आपको आपे मौशी बोज आपसे हटाना है, ताकि आप पड़ सकें, यह मसला है, अगर आपको फ़री मौशी बोज आ जाए, जैसे मजबूरों के बचों पर आता है, जो फैक्टरियों के अंदर 12 साल की उमर से काम करना शुरू कर देते हैं, तो फिर वो तालीम हासिल नहीं कर सकत या वो चाहे मौसीकी का इल्म हो, या किसी चीज़ का भी इल्म हो, हर इल्म, सारा इल्म जो एक दरिया की तरह है, एक ही समुंदर में उसने उतरना होता है, वो एक दूसरे के सथ हमेशा जुड़ा होता है, जिस बंदे की आप कॉगनिटिव अबिलिटी एक फिल्ड में डि एक्ट्री के अंदर जब मौशी लड़ाई होती है, जब मसला होता है, उसके लीडर खुद पैदा होते हैं, हमने नहीं पैदा किया, वो खुद पैदा होते हैं, इनको मैं कहता हूँ, दे वैंगार्ड आफ दे वर्किंग क्लास, ये मेनतकर्श तबके का वैंगार्ड है, लतीफ अंसारी को हमने नहीं पैदा किया, वो खुद पैदा हुआ, अर्फान अली को हमने नहीं पैदा किया, वो खुद पैदा हुआ, मिर्जा इबराहिम जो है, वो वर्किंग क्लास में से खुद पैदा हुआ, स्ट्रगल में पैदा हुआ, अपने तबके के लिए intellectual vanguard पैदा होता है जो कहता है ये सब कुछ जो हमें पढ़ाया जा रहा है ये दर हकीकत एक छोटे से तबके के मुफादात के लिए पढ़ाया जा रहा है और इस सबसे मैं बहावत करता हूँ और हो सकता है मुझे अपने आप से अपने तबके से अपनी फैमिली से अपने revolutionary intelligence है वैसे तो intelligence intelligence है बहुत होता है ये revolutionary intelligence या उस organic वैंगार्ड या intelligence के साथ जुड़ने की खौाइश रखता है और दोनों अपनी अपनी skills लेकर आते हैं इस तहरीक के अंदर जो revolutionary intelligence है वो दुनिया की जो learning है जिस से मजदूर तबके को महरूम रखा गया है वो अपने साथ ल लिए लेकर आता है और मजदूर तबके को वो चीज़े सका सकता है जो मजदूर तबका अपने तबकाती ग्रूव में रहते हुए नहीं उसके पास access ही नहीं है वो नहीं उसके पास मौका नहीं उसको दिया गया कि वो सीख सके और revolutionary intellectual अपने तबके से तूट के जब मेनत के हालात देखें उनकी struggles देखी तो मेरी आखें खुली मुझे समझ आया कि असल में दुनिया रहती किस तना से सो यह जो connection बनता है एक तरफ revolutionary intellectuals का और दूसरी तरफ vanguard of the working class का यह एक killer combination है लेनिन कहता है मैं नहीं कह रहा लेनिन कहता है यह killer वैसे ऐसे लफस नहीं वैसे हो यह थोड़ी slang मैं यूज कर रहा हूं जो आप लोग भी यूज करते हैं करते हैं या this is a winning combination यह ace है जनाब यह whole in one है जनाब यह च्छका मार दिया है जनाब killing combination है कमाल चीज है क्यों कमाल चीज है जो इनकी महरूमी वो यहां से पूरी जो इनकी खवास्ते वो वहां से पूरी या और उसके नतीजे में एक तहरीक ऐसी बनती है जो कि वाकिए यह ability रखती है कि वो हुक्मरान तबके को challenge कर सकें क्योंकि प्रॉलितारिया ने सिर्फ या महकूमों ने सिर्फ जमीन के टुकड़े के लिए नहीं लड़ना महकूमों ने सिर्फ अपनी तंखा बेतर करने के लिए नहीं लड़ना रियासत से कुछ मुराच लेने के लिए नहीं बहुते लोडना इवन प्राइम इनिस्टर या पारलिमने में बैठने के लिए भी नहीं महज लड़ना और यह को एक रदार काइम करना जो कि मेहनत कष्टबके ने करना है वो भी उसका objective है वो जो रियास्त वो बनाता है वो तो सिरफ एक नीड है of the time और वो जब नीड खतम होगी वो रियास्त भी खतम होगी so इस तरह से जो radical intelligence या है वो scientific इल्म, artistic इल्म, dialectics, materialism, history of philosophy, political economy, politics का इल्म, art का इल्म, सारा इल्म जो है वो मजदूर तब्के की तहरीक के साथ जोड़ता है और दूसरी तरफ साथी साथ ये सबग सिखाता है कि इस निजाम में रहते हुए कभी भी तुम्हारे साथ नियुकर तुम्हारे साल होगा मलकियती रिष्टों का बदलो, तबकाती रिष्टों का बदलो, तब तब दिली आएगी और मेनत कष्टप का इस नॉलिज को ग्रास्प करता है और स्पंज, और चाहता है, हमें कहता है बाउ सानु, आ के कुछ नवी गल दसो ओगल जेडी सानु, पहले पता है, उदे दसंदा की फादा, सुरी पिजाबी में शिफ्ट होगी हो वो कирता है जो चीज पहले हमें पता है, पताने किया जूरोत है, आप बड़े ग्री ग्रीब हैं आप के अलात बड़े ख्राब हैं, वो कris दे दाया बहुआalten, मैं रहे रहाना हूँ मुझे नहीं पता हूँ, कोई ऐसी बास बताओ मुझे, जो मुझे नहीं पता ताकि मैं इस गुर्बत से को तोड़ सकूँ, इस जन्जीरों को तोड़ चाँ। तो अब उस तपके ने अपने आपको और्गिनाईज करना है उस तपके ने अपने आपको जब और्गिनाईज करना है तो सबसे पहले लेनिन लिखता है उसने अपनी आईसोलेशन तोड़नी है उदर एक फैक्टरी में जदो जायद हो रही है अगले नेबर होड में नहीं प ठक ठक करके भी चेंज करती है, मगर मजदूर तब के को ख़बर नहीं होती कि दूसरी जगा, दूसरे पिंड में क्या हो रहा है, उनको इतना भी नहीं पता होता है, तो सबसे पहले क्या है, पूरी स्ट्रगल्स को कठा करना है, सारी स्ट्रगल्स को कनेट करना है, कम से कम वो information तो पहुंचे correct कि दूसरी जगों में क्या हो रहा है so पहले information पहुंचानी है दूसरी बात educate करना है लोगों को बताना है कि ये history क्या में क्या हुआ क्या नहीं हुआ किस तरह ये निजाम बना किस तरह नहीं बना और तीसरी बात agitate करना है लोगों को उनको उठाना है उजागर करना उनको जिन्दा करना so Lenin ने एक proposal रखा proposal उसका ये था मैं उसने का ऐसे करता हूँ हम एक अखबार निकालेंगे क्या कर निकालेंगे अखबार उसका नाम भी रखेंगे चिंगारी हुए हुए इसक्रा और फिर एक और अखबार उसने नकाला दा टूट्स प्राफदा वगरा है ये चिंगारी जो है वो कहता है एजिटेटर भी होगी एजिटेट करेगी लोग इसको पढ़ेंगे वो और्गनाइजर भी होगी क्योंकि अखबार जब निकलेगा लोग एक दूसरे को तक्सीम करेंगे तो उसको पब्लिश परिंट तक्सीम करने के अमल में और्गनाइजरशन बनेगी और एजिटेशन भी करेगी पन्सेंसेंकरेंगी और ये लेनिन्न ने करना शुड़ किया मुल्क से वो बाहर चला गिया उसको एक्जाईल होगी पहले तो उसको जेल होगी साइबिरिया भेज दिया साइबिरिया से भागा दूसरे मुल्क में गया और वहां से वो अख़बार निकालता था अख़बार निकाल के चोरी चुपे लोग जो है की secret police थी उस जमाने की वो तलाष करती थी कहों रोगां जो इक वाखे लेक के आ अधर थी कोई literature publish करना illegal तो्टली illegal maources literature इसके समका publish करना तो वो तलाष करते थे तो लेनन ने यह कह वो बड़े इसानी से निकाल लेते थे क्योंके हमारे लोग बड़े peace-loved happiness type लोग होते थे वो जा के किसी को मल्ले में प्ता देते थे मैंने लेनिन की पार्टी जॉइन कर ली है अगले दिन मों किसी और को प्ताता था आगे सीक्रेट पॉलीस वाला बंदा आगे उठागे ले जाता था तो सारी तंजीन तुमा हो जाती थी तो लेनिन ने का नहीं यार ऐसे बात नहीं बनेगी हमें ऐसे बंदे चाहिए जिनकी ट्रेनिंग हो कि वो राज रख सकें वो प्रफेशनल रेवलुशनरी हैं क्यों उनका डि एजिटेटर बन सके ताकि वो एजुकेटर बन सके इस चीज के गिर्द उसने पूरा एक मनसूबा तैय किया और आप देख सकते हैं कि वो इतना कामयाब हुआ इस चीज में इतना कामयाब हुआ कि उसने दुनिया के अंदर पहला सोशलिस्ट इनकलाब बरपा कर लिए अब कोई बंदा उठके ये कहा है कि जी मैं अपने आपको वैंगार्ड पसफर करता हूं मैं वैंगार्ड पार्टी बन गय kilo और मैं 12 वोगों की पार्टी बनाऊंगा और वैंगाड उने कर अदेंगा स्बोत मैं ये देता हूं कि 10 सालों के अंदर 12 से वो सिरफ 13 वोगों की पार के लोग जो के मजदूरों के अपने लीडर थे वो उस पार्टी को ओन करते थे एक तरह से वो पार्टी ब्रेन बन गई थी वर्किंग क्लास का जेनरल हेड़ पॉर्टर बन गई थी और वो सिर्फ पार्टी अकेले नहीं उसने इनकलाब किया उसके साथ ट्रेड यूनियन शा शामिल थी उसके साथ एक वास्ट अर्य ऑफ और्गनाइज़ेशन शामिल थी और लेनने मेंशा यह कहता था कि मेनत कश्टब का सिर्फ अपनी पार्टी की बन्याद पे अपनी वैंगार्ड की बन्याद पे एक्तदार नहीं हासल कर सकता वो एक्तदार हासल करता अवाम की बन्याद पे वैंगार्ड वैंगार्ड है ही नहीं अगर उसके पीछे को रेर गार्ड नहीं उसके पीछे को बंदा ही नहीं है तो वैंगार्ड गैसा वैंगार्ड होता ही वो है जिसके पीछे लोग होती है भाईजान अधर्वाइस वो वैंगार्ड पार्टी नहीं अपन के लिए के सीक्रिट पुलीस से बचना है उसके बाद जब सीक्रिट पुलीस का मसला खतम हो गया तो उन्होंने उस पार्टी को और बढ़ाया बगयरा तो ये पूरी कहानी थी उस किताब की या किताबचे की जिसका नाम है वाट इस तू बी ड़न हम इसको अक्सर गलत समझ ब स्ट्रगल्स हों और स्ट्रगल्स हों उनसे कोई रास्ता नहीं और हम कहते हैं हम लेनिनिस्ट हो गए ये कोई लेनिनिस्म नहीं है कोई पार्टी पाकिस्तान के अंदर लेनिनिस्ट पार्टी नहीं है मेरी पार्टी भी नहीं है कोई नहीं है क्योंके अभी कोई पार्टी स कि पाकिस्तान में इसको कैसे मुम्किन किया जाए सबसे पहले तो ये कि अखबार निकालना तो अब आउट ओडेट हो गया जारा जैसे हम कहते हैं पोस्ट मौडर्न लेंगविज में इस बिट पासे ठीक है ना पुराना हो गया है क्योंकि अखबार तो वैसे ही अब आउट आउट ओडेट हो जाए अब इंटरनेट सबसे ताकतवर मीडियम ऑफ कम्यूनिकेशन है पूरी दुनिया के अंदर इतना ताकतवर मीन्स अब कम्यूनिकेशन है कि आग सुबा मैंने एक वलोग बनाया और वीडियो बनाया और पांच सार लोगों ने देख लिया मैंने कु वाज़ेदार किसम के ट्वीट पाढ़ रहे होते हम बाराल तो इंटरनेट बहुत ताकतवर मीडियम है और आप देखें उसने बहुत बड़ी बड़ी तहरीकों को जनम दिया है अगर आप बुरा ना मनाएं तो मैं ये भी कहूंगा कि यह जो स्टूडन्ट रिवाइवल जिसकी एक निशानी प्रोग्रेसिव स्टूडन्स कलेक्टिव है इसमें भी इंटरनेट का एक कलीदी किरदार है ये जो औरतों की तहरीक दुबारा से जिंदा हुई है पाकिस्तान के अंदर वैफ वगरा के बाद इसमें भी इंटरनेट का एक कलीदी किरदार है ये जो प पे थेजी से और्गनाईज होते हैं. So, हम समझते हैं, बहुत कम हैं, मगर हमें इसे घबराना नहीं चाहिए, डरना नहीं चाहिए. माओ कहता है, जो आपकी वीकनस है, उसी को अपनी स्टेंथ मनाएं. अगर आप छोटे बॉकसर हैं, तो नीचे नीचे घूम के पंच किया करें. अगर आप लंबे बॉकसर हैं, तो पीछे पीछे रहा के पंच किया करें. हर चीज जो है ना, उसका हर वीकनस को अपनी स्टेंथ बनाया जा सकता है. हम भी अपनी weakness को अपनी strength बना सकते हैं, हमारे numbers थोड़े हैं, doesn't matter, इसका मतलब है हम जदा tightly well organized हो सकते हैं, इसका मतलब है हम जदा well, अच्छे coordinated तरीके से काम कर सकते हैं, मकसद क्या है मेरी सारी बात कहने का, बात का खुलासा यह है, कि to win in this big battle against capitalism, against imperialism, against patriarchy, against racism, against national oppression, हमें, we have to win the battle of ideas, ख्यालात के मैदान में हमें जीतना होगा, यह हमारी आज की तारीख में, आज की जमाने की तारीख में, जो हमारा तारीखी फरीजा है, सबसे पहला, वो यह है, we have to win the battle for ideas, और इसके लिए हमारे पास एक ऐसा हत्यार है, जो ना माक्स के पास था, ना स्पार्टिकस के पास था, ना लेनिन के पास था, ना माओ के पास था, ना किसी और के पास था, वो है, आज के communications, revolution, जिससे हम अपने ख्यालात बड़ी तेजी स लोगों तक पहुंचा सकते हैं, और आप लोग इसको मुम्किन बना सकते हैं, क्योंकि जितने वो उमर के leftists हैं, जो मेरे से बड़े हैं, उनको ये सिखाना के Facebook कैसे चलता है, एक अजाब है, उनको आदत नहीं, they are not native to the technology, मगर you are natives to the new technology, इसलिए मैं समझता हूँ, घबराना नहीं, जिस तरहां इमरान खान कहता है, अगरचे वो जेल में बैठा है, मगर बाराल, उसने बात ठीक ही, घबराना नहीं, मैं समझता हूँ, अगले ही, इस सौ सालों के अंदर, इस सरमायादारी निजाम का, किल्ला कुमा होने लगा है, ये खतम होने लगा है निजाम, और एक इनकलाब बरपा औरेड़ी आइडियाज का कर रहा है, और इसने मजीद करते चले जाना है, और इस निजाम के जो फाइनल नेल इन दे कॉफिन है, वो इस नए कम्यूनिकेशन रेवलूशन के नतीजे में होगी, थैंक यू सौ माइच.